खबर यूपी के सीतापुर से है जहां जिला अधिकारी अफसीक आनन बाड़ प्रभावित तीन तहसील लहर पूर विस्वा वा महभूदाबाद के उप जिला अधिकारियों से जल वहाओ घरों के कटान जनहानी फसल की छतियाद की फलपल की जानकारी लेकर तीनों तहसीलों के अधिकारयों वा करमचारियों को बाड़ प्रभावित छेत्र में उपस्पत रहने के कड़े निदेश दिये हैं मुगेच कित्सा अधिकारी डॉक्तर हरपाल सिंग को लिदेशित किया है कि प्रभावित छेत्रों में लगाए गए स्वास सिवीरों में दवाओं की उपल अधिकारी वा तहसिल्दारों को निदेशित किया कि बाढ़ प्रभावित गाउं के लोगों का संख्यात्मक सर्वे कर फूर्ड पाइकट का वित्रण सुनिश्चित कराएं जिससे किसी भी तरह की अव्यवस्था नहोंने पावे वह कोई भी फूर्ड पाइकट से बंचित न रहे जोगरतमंग लोगों को रासन किट उपलब्द कराया जाएं सार्दा नदी में नदी का बहाओ दाएं किनारे पर अतिधिक होने की कारण तहसिल विसवा की ग्राम पंचायत रतन गंज में इस्थित बाढ़ बचाओ कारे को स सार्दा नदी द्वारा नुकसान पहेंचाया गया था जिस पर विगद एक सब्ता से दिन रात कारे किया जा रहा है कोहें सहाय का भी अंताय उन्जिनियर द्वारा मौके पर ही रात दिन कैम कर अपनी निगरानी में कारे कराया जा रहा है बर्दमान में सार्दा नदी सहागरा नदी का जल अस्तर कम हो रहा है सीता पूर से जन्मत न्यूज के लिए अनूप मांडे की रिपोर्ट